दिवाली बिल्कुल करीब है और बाजार में आम पटाखों के साथ Green Crackers मिल रहे हैं। दावा ये होता है कि इससे कम हानिकारक गैस निकलते हैं, पर्यावरण के लिए अच्छा है, लेकिन इसको लेकर एक बड़ी स्टडी आवाज़ फाउंडेशन की तरफ से हुई है और आवाज़ फाउंडेशन की फाउंडर इस वक्त हमारे साथ है सुमैरा मैम। बहुत बहुत शुक्रिया हमें अपना समय देने के लिए। आपकी स्टडी में क्या सामने आया है?
हमने 22 फायर Crackers बाज़ार से ख़रीदी करके उनको टेस्ट किए इन अ लैब कि उसके अंदर क्या है, और हमको 22 Crackers में से ये मालूम पड़ा कि 14 Crackers में बेरियम है, जो कि सुप्रीम कोर्ट एक ऑर्डर इन 2018 में बैन की है ये केमिकल को।
जी। जी।
हमने 2018 से लेके आज तक 2018, 20, 21, 22, this is the fifth year हम लोग टेस्टिंग कर रहे हैं और हमको हर साल यही पता चला है कि ये बेरियम और दूसरे बैंड केमिकल्स ये Crackers में हैं और हमने ये सुप्रीम कोर्ट के सामने भी रखा है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि स्ट्रिक्टली उनके ऑर्डर्स फॉलो होने चाहिए और ये बेरियम नहीं होना चाहिए और, और कोई भी जो कि बैंड केमिकल्स हैं, नॉट ओनली बेरियम, उसमें दूसरे केमिकल्स हैं जो कि hazardous chemical rules under environment protection act में लिस्ट हो चुके हैं और उनसे काफ़ी कुछ सेहत को नुकसान होता है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
ऑलरेडी हम मुंबई शहर में और दिल्ली में दूसरे शहरों में बहुत ज़्यादा ए क्यू आई बढ़ चुकी है और ये Crackers ऑल्दो ए क्यू आई शायद इतनी ज़्यादा नहीं नुकसान होगा जिससे कि दूसरे कारण हैं जैसे कि कंस्ट्रक्शन, बट ये बहुत ही हैजर्डस केमिकल्स हम इनहेल कर रहे हैं, उनके बहुत फाइन पार्टिकल्स 2.5 होते हैं और इससे लोगों को बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म नुकसान होता है, short term and long term.
पॉल्यूशन। जी। हम्म। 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 बिल्कुल। बिल्कुल। और तो ये बड़ी बात है, एक बार दर्शकों को वापस से बता दें कि 22 सैंपल्स में से करीब 14 मैम, 14 ऐसे सैंपल्स हैं जिसमें वो बैंड केमिकल्स, अ, मिले हैं जो आपकी सेहत के लिए बेहद ख़राब हैं।
Yes.
तो एक तरफ मैम, अ, आज मुख्यमंत्री, अ, एकनाथ शिंदे भी कह रहे हैं कि Green Crackers आप उसका इस्तेमाल करिए, कोर्ट की तरफ से कहा गया कि 3 घंटे का समय, अ, दिया जाएगा, अ, पटाखे फोड़ने के लिए। तो ऐसे वक्त में जब सरकार इसको बढ़ावा दे रही है Green Crackers को और इस तरह से उसमें वो केमिकल्स हैं, तो अब क्या सरकार की तरफ से वो स्टेप होना चाहिए? आप ये आवाज़ किस तरह से आगे उठाएंगे?
जैसा कि मैंने उनको लेके टेस्ट करके आपके सामने रख सकती हूँ कि ये सचमुच ग्रीन है या नहीं, ये तो गवर्नमेंट भी कर सकती है, उनके पास तो सब मैकेनिज्म है, लैब है, सब कुछ है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
वो उनको इंश्योर करना चाहिए कि Green Crackers बेशक वो काम में ले, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है, कायदा भी कहता है ग्रीन क्रैकर काम में ले सकते हैं, बट मैं जैसे कि एक आम आदमी हूँ जो कि बाज़ार में जाके मुझे लगता है कि ये Crackers ठीक है, तो मुझे ये अश्योरेंस होना चाहिए ना कि मेरे बच्चे के हाथ में मैं जाऊँगी दूंगी तो सचमुच में ये ग्रीन क्रैकर है और पॉइजनस क्रैकर ग्रीन क्रैकर खाली लेबल लगा के नहीं है।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
तो मैं तो गवर्नमेंट को ये कहूँगी कि आप ग्रीन क्रैकर को प्रमोट कर रहे हैं, वेरी गुड, बट आप साथ साथ में चेक करिए कि ये सचमुच में ग्रीन क्रैकर है और ये पांचवा साल है मैं आपके सामने ये फाइंडिंग्स रख रही हूँ, तो आज के दिन तक ये क्यों नहीं हो चुका है, जबकि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, जबकि गवर्नमेंट खुद कह रही है कि लोगों के हेल्थ एक उनकी एक बहुत बड़ी कंसर्न है, जबकि हाई कोर्ट ने कंस्ट्रक्शन को बंद कर दिया है, तो ये पॉइजनस Crackers हम के बच्चों के हाथ में क्यों दे रहे हैं?
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
तो ये तुरंत उनको कॉन्फिस्केट करना चाहिए, बिकॉज आप ये नहीं कह सकते कि Crackers ऑलरेडी मार्केट में आ चुके हैं।
हम्म।
हर कोई क्रैकर का वेंडर हो, डिस्ट्रीब्यूटर हो, कोई भी हो, वो लाइसेंस होते हैं बाय पुलिस एंड बीएमसी।
हम्म।
तो पुलिस और बीएमसी को इंश्योर करना चाहिए कि जो भी Crackers बैंड केमिकल्स इस्तेमाल करते हैं वो तुरंत विड्रॉ हो, और अगर मैं जाके ख़रीदी करूँ तो आई कैन रेस्ट अश्योर्ड कि ये Crackers इतने पोल्यूटिंग नहीं होंगे।
मैम, कहाँ कहाँ से ये सैंपल इकट्ठा हुए थे अगर वो जरिए आप बताएं?
मैंने बाज़ार में जाके जहाँ भी मिलते हैं दो तीन मुंबई के लोकल मार्केट में, और जो अभी का नया स्टॉक आया है उनमें से ही किया हुआ है।
हाँ, ये मुंबई के लोकल मार्केट। हम्म। हम्म।
गए साल गए साल का स्टॉक किया था, वो भी सब Green Crackers बोल के बैन केमिकल्स इस्तेमाल कर रहे थे, तो ये साल भी ये साल का स्टॉक है।
ओके। जी। हम्म। और मैम, हर बार के स्टॉक में कुछ ऐसा अलग पैटर्न आप देख रही हैं कि कुछ ऐसा केमिकल जो और ऐड किया जा रहा है नए सैंपल में?
नहीं, जो Green Crackers हैं वो जो कि एकदम ऊपर जाके एरियल Crackers जाके बहुत लाउड आवाज़ वाले वो Green Crackers नहीं होते।
हाँ। नहीं होते। जी।
तो Green Crackers हैं वो जो कि हम लाइट बेस्ड Crackers बोलते हैं।
हम्म।
नॉइज़ पोल्यूशन का सवाल और है जो कि बड़े Crackers, बट ये ग्रीन बेस्ड Crackers लोग फुलझड़ी समझो, फुलझड़ी हम हर एक बच्चे के हाथ में देते हैं क्योंकि ये तो सेफ Crackers हैं, पर हमको फुलझड़ी में बैन केमिकल्स मिले हैं।
हम्म, ओके। जी। हम्म। हम्म।
तो आप अभी अगर आपको लगेगा कि आपके फुलझड़ी में और अनार में और चक्री में बैंड केमिकल्स हैं तो इनको ग्रीन नहीं कह सकते हैं।
हम्म। हम्म।
ये नॉइज़ पोल्यूशन का प्रॉब्लम नहीं है, ये केमिकल पोल्यूशन का प्रॉब्लम है, Air Pollution का प्रॉब्लम है, तो ये Green Crackers नहीं है।
हम्म। केमिकल Pollution. हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल। और मैम, आपकी स्टडी में कुछ क्यूआर कोड को लेके भी ये हुआ है कि वो फेक क्यूआर कोड लगाए जा रहे हैं Crackers पर?
यस, क्योंकि जब कि नीरी ने ये Green Crackers बनाए तो उन्होंने उनका एक लोगो बनाया Green Crackers का, उसके साथ साथ में एक क्यूआर कोड बनाया कि ये क्यूआर कोड अपने नीरी खुद ही एक ऐप बनाती है कॉल्ड ग्रीन क्यूआर कोड, और ये लेके और आप कोई भी अपने मोबाइल फ़ोन पे डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं कि ये क्यूआर कोड से ये Crackers में क्या-क्या कंटेंट है और ये सेफ़ है या नहीं हमारे लिए।
जी। हम्म।
तो अगर क्यूआर कोड ये वो फेक छापेंगे तो इसका चेक करने का कोई नतीजा नहीं है टू द ऑर्डिनरी सिटीज़न।
जी।
और इसीलिए जबकि ये फेक क्यूआर कोड के साथ Crackers मार्केट में बिक रहे हैं तो डेफिनेटली कॉन्फिस्केट होने चाहिए।
हम्म।
और सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि अगर कोई भी फेक क्यूआर कोड का क्रैकर हो वो कॉन्फिस्केट होना चाहिए।
जी।
लास्ट ईयर शोलापुर के पुलिस कमिश्नर तीन करोड़ के ऊपर Crackers कॉन्फिस्केट करके डिस्ट्रॉय किए क्योंकि सभी के क्यूआर कोड फेक थे।
हम्म।
तो ये तो बहुत ही सीरियस बात हो गई।
राइट।
And if they are if they are so unsafe कि क्यूआर कोड तक भी फेक है, तो फिर डेफिनेटली उनको गवर्नमेंट को इसको बहुत ही सीरियसली लेके कॉन्फिस्केट करना चाहिए इमीडिएटली टुडे, क्योंकि दिवाली तीन दिन आगे है।
ठीक है। हम्म। बिल्कुल। मैम, क्या आप कम्युनिकेट करने की कोशिश हुई है गवर्नमेंट की तरफ से जो फाइंडिंग है आपकी?
हाँ, मैंने एक लेटर लिखा है, हाँ। मैंने लेटर हर साल लेटर लिखा है, इस साल भी लेटर लिखा है to chief minister with copy to chief secretary कि आप इसका प्लीज़ सीरियस नोट लीजिए, आप मेरी बात मत मानिए, आप खुद की टेस्टिंग करिए, आपका तो सब कुछ है, लैब है, आपके ऑफिसर्स हैं, आप खुद टेस्ट करिए, but if they are unsafe तो हमारे हेल्थ के वजह से, हमारे सिटीजन्स के के हेल्थ के लिए आप ये आज के आज कॉन्फिस्केट कीजिए।
जी।
And we have an epidemic of sickness, क्योंकि नॉट ओनली रेस्पिरेटरी सिकनेस, ये जो केमिकल्स हैं उससे बहुत और चीज़ें हो सकती हैं, skin irritation, eye problems, respiratory problems, lungs, जो बच्चे हैं उनके लंग के डेवलप डेवलपमेंट में नुकसान हो सकता है, बुढ़े लोग को बहुत तकलीफ होती है, कोई मौत भी हो सकती है।
जी। lungs. उनकी ग्रोथ। जी।
तो ये इसको सेलिब्रेशन नहीं कहा जा सकता है।
जी।
सेलिब्रेशन जो होता है जो कि सब लोग अच्छी तरह के तरीके से खुशी से कम्युनिटी स्पिरिट लेके और सेलिब्रेट करें।
बिल्कुल। Thank you so much ma'am आपके समय के लिए।
Thank you.
तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टडी है आवाज़ फाउंडेशन की तरफ से, एक लेटर भी लिखा जा चुका है। ऐसे वक्त में जब सरकार खुद कह रही है कि ग्रीन पटाखे फोड़ें, उनमें अगर ऐसे हार्मफुल केमिकल्स मिले हैं तो उस मुंबई के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल की बात होगी जो बहुत समय से ख़राब ए क्यू आई में जी रही है, सांस की दिक्कत झेल रही है। पोल्यूशन को लेकर बॉम्बे हाई कोर्ट भी सख्त है, तीन घंटे का आ, की अनुमति मिली है पटाखे फोड़ने के लिए, लेकिन Green Crackers जो कि हमारे मार्केट में अवेलेबल हैं उनमें ऐसे ख़राब केमिकल्स हैं जो आपकी सेहत को और ख़राब कर सकते हैं। सरकार इसे बढ़ावा दे रही है, लेकिन उन्हें अभी इन फाइंडिंग्स पे जो आवाज़ फाउंडेशन के सामने आई है उन पे सख्त और जल्द ही एक्शन लेना होगा। मुंबई से कैमरामैन राजेंद्र दयालकर के साथ Puja Bhardwaj, NDTV India.